जो चुनाओ है जो पंजाब में हम लोग देख रहे हैं कि शानों के मुद्दे को गाइब कर दिया गया बेरोजगारी के मुद्दे को गाइब कर दिया गया गरीबी के मुद्दे महंगाई के मुद्दे सब को गौन कर दिया गया है केवल एक ही इश्यू दिखाई दे रहा है जो कि पंजाब में जो क्रियेटेड इश्यू है उसको दिखाया जा रहा है ताकि पंजाब में तो उनका कुछ है नहीं बचा वो तो भी जाना है लेकिन पं सबसे चुमार जी करते हैं भी जेपी का मतलब बढ़का जुठा पार्टी अब उनके नेटाही लालंचिंग हो या कौन हो वही लोग सरकार पर ही अपने ही सरकार पर जिसमें वो पाठ है उंगली उठा रहे हैं तब कौन जुटा है कौन फड़े भी है यह तो जनता देखे लोग कर रहे हैं कि नहीं देखिए मिलने का जुलने का तो राजनिती में लगा रहता है और यह मुलाकात हमने कल ही कह दिया था यह लेकिन जब दो राजनितिक दल के नेता एक साथ मिलेंगे तो राजनितिक बाते भी होंगी लेकिन वैसे कोई इसमें राजनिती के चस्में से नहीं देखा जाना चाहिए यह इस मुलाकात को लेकिन एक बात तो है कि माननिय उपेंदर कुसवाहा जी लगातार जातिये कनना हो विशेश राज का दर्जा हो इस मुद्दे पर अपना स्टेंड किलियर कर रहे हैं और असपस्ट रूप से वो बीजेपी पर हमला वर भी है तो उपेंदर कुसवाहा जी को तो इसके लिए साधुवाद धन्यवाद बनता ही है अब रही बात की कोन आएगा कोन नही आएगा कोन जाएगा ये सब राजनिती में चलते रहता है समझने वाले समझ गए जो ना समझे वो अनाड़ी है तो कुछ बात परदे में रहने दीजिए आगे आगे देखे होता है क्या अब सब चीच तो एक ही बार नहीं बोल दिया जाएगा लेकिन इतना तय है कि बिहा की बारह करोण जनता के मांग को तेजस्वी जादव जी चट्टान की तरह उस पर अडिग है और चाहे विशेश राज का दरजा हो जातिये जनगन्ना हो इसको लेकर के कोई कंपरमाईज का सवाल नहीं किसी को कोई कंफुजन नहीं रहना चाहिए तेजस्वी जादव जी ने असपश्ट कर दिया है कि इस मुद्दे पर हम अडिग है और इसे कराना होगा देना होगा ये किसी पाठी का नहीं ये बिहार की बारह करोड जनता की मांग है और बिहार बिधान सभा में जनता ने सबसे बड़ी ताकत नेता परतिपक श्री ते तो बहुत सारे दलों के नेता भी तेजस्वी जादव जी की मांग से सहमत है बियार की भलाई अगर जिसको चाहिए वो सब लोग साथ आएंगे दूसरे दल के नेता बिधायक भी आएंगे खरमास बाद आपने का आख खेला होगे तो क्या उस खेले की सुरुवात देखिए खेला तो हम 365 दिन करने के लिए तयार रहते हैं खरमास में भी चाहेंगे तो खेला कर सकते हैं लेकिन जनता की भलाई हमारे नेता तेजस्वी जादव जी की प्राथमिक्ता है तो बिहार की जनता के मुद्दे पर बिहार के को वाजिब हक दिलाने के लिए काउं पांच वरसों तक इंतिजार नहीं करता जो जागरूक राजनितिक दल होते हैं अरे जिस खेला की बात आप लोग कर रहे हैं जो लोग सोच रहे हैं खेला तो बिधान सवह में जनता ने कर दिया सबसे बड़े दल के रूप में तेजस्वी जादव जी को जनादेश दिया लेकिन जिसने उल्टा खेला खेला जनादेश का अफरन किया जनादेश के साथ अफमान किया उसको तो उसी खेला करके जवाब दिया जाएगा ने तेजस्वी जादब जी को दिया था इस बात से कोई इंकर कर सकता है क्या और अभी भी जो विधान सभा में संख्या बल है उसमें बहुत ज्यादा का मार्जिन है नहीं तो हम 365 दिन तैयार हैं लेकिन हम इंतिजार कर रहे हैं देख रहे हैं बियार की जनता कि कितने ये अवल इंजन में फाइदा क्या हुआ बियार को हर मामले में बियार फिसड़ी हो रहा है इसकी चिंता है तो हम एक जिम्मेवार विपक्ष होने के नाते जागरूख विपक्ष के नेता के रूप में तेजस्वी जादब जी सजग है और जो सच्ची आवाज को रोकेगा वो दीवार गिरेगी झाल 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 झाल